पांच हजार सालों से इस देश में शूद्रों को प्रताड़ित किया जा रहा है। इसका कारण है इस देश की वर्ण व्यवस्था। तो प्रश्न उठता है, क्या ये वर्ण पहले से ही ऐसे थे? नमस्कार दोस्तों, ये वीडियो अंत तक जरूर देखना। तो चलिए चलते हैं प्राचीन भारत के प्राचीन समय में। सारी दुनिया में सबसे पुरानी सभ्यता हमारी है। हमारे देश का इतिहास शुरू होता है वेदों से, उसके पहले की जानकारी हमें नहीं मिलती। अब प्रश्न उठता है कि ये वर्ण व्यवस्था कैसे बनी? क्या शूद्रों की हालत पहले से ही ऐसी है? प्राचीन भारत में वर्ण व्यवस्था कर्म पर आधारित थी। बाद में ऋग्वेद में ब्राह्मणों ने पुरुष सूक्त का समावेश किया और इसकी वजह से समाज में उच्च नीचता का आगमन हुआ। उससे पहले चारों ही वर्ण समान थे। बाद में कर्म से हटकर जन्म के आधार पर वर्ण व्यवस्था काम करने लगी। प्राचीन भारत का सबसे पहला युद्ध इतिहास की नजर से देखा जाए तो वो आर्य और नाग वंश के लोगों में हुआ था। उसके बाद ब्राह्मण और क्षत्रियों का युद्ध हुआ और कहा जाता है उसी समय ब्राह्मणों ने पुरुष सूक्त को ऋग्वेद में जोड़ दिया। उसी समय भारत में बुद्ध का जन्म हुआ था। अब प्रश्न उठता है, जब चारों ही वर्ण समान थे तो शूद्र कैसे शूद्र बने? वो खुद को शूद्र क्यों समझने लगे? तो सुनिए, भले ही पहले चारों ही वर्ण समान थे, मतलब क्या? मतलब काम वही था, बस उच्च नीचता नहीं थी, छुआछूत नहीं थी। तब भी शिक्षा का अधिकार केवल ब्राह्मणों के ही पास था। पुरुष सूक्त आने के बाद छुआछूत का दौर शुरू हुआ। इस देश में ब्राह्मण सबसे चालबाज रहे हैं। शूद्रों को अगले जन्म का लालच देकर ब्राह्मण आज तक इस काम में सफल रहे हैं। पिछले जन्म में तुमने बहुत बुरे काम किए हैं, इसलिए तुम शूद्र के रूप में जन्मे हो। ये बात ब्राह्मण शूद्रों को कहा करते थे। अब शूद्र बन के ब्राह्मणों की सेवा करो और अपने पापों से मुक्त हो जाओ, फिर अगले जन्म में तुम ब्राह्मण बन जाओगे। अगले जन्म के मोह में वो लोग आज शूद्र होने को राजी हो गए। पुनर्जन्म का सिद्धांत इस देश में इसी कारण बना था। अब सबसे महत्वपूर्ण सवाल आता है, ये शूद्र थे कौन? जैसे हमने बताया, इस देश में आर्य और नागवंश के लोगों का युद्ध हुआ था। ये युद्ध भीषण रूप से लड़ा गया और इसमें आर्यों को विजय मिली। आर्यों की विजय का कारण उनका वाहन था। आर्य घोड़ों पे सवार होकर युद्ध करते थे तो नाग भूमि पर रहकर पैदल युद्ध करते थे। इन्हीं कारणोंवश आर्य जीते और उन्होंने नागों को गुलाम बनाया। जो नीति अंग्रेजों ने भारत में अपनाई थी, फूट डालो और राज करो, वही नीति आर्यों ने नागों के विरोध में अपनाई थी। आर्य जीते और नाग हारे, इसलिए आर्यों की संस्कृति नागों से महान नहीं होती। नागों की संस्कृति आर्यों से कहीं गुना अधिक सुयोग्य और सफल थी। सिर्फ उन लोगों को धोखाधड़ी नहीं आती थी, इसलिए नाग हारे। वही नाग बाद में शूद्र हुए। आज बहुत सारे हिंदू भी नाग वंश के ही हैं।
जो कभी आर्यों के गुलाम हुए नहीं, वो नाग आज के आदिवासी है। ऐसे आर्य भारत में एक जहर बन के आए थे। वैसे तो भारत की रियल हिस्ट्री सिंधु सभ्यता से चालू होती है, जो ईस्वीसन पूर्व सात हजार से तीन हजार साल पुरानी बताई जाती है। पर यहां बात धार्मिक प्रथाओं की हो रही है, इसलिए हमने वेदों से शुरू किया है। कहा जाता है कि भारत में आर्यों का आगमन ईस्वीसन पूर्व 1500 से पहले हुआ था। कुछ इतिहासकार ये भी मानते हैं कि सिंधु सभ्यता का अंत आर्यों ने ही उन्नीस बीसी में किया था। सिंधु सभ्यता द्रविड़ लोगों की, की सभ्यता थी, उन्हें ही नाग लोग कहा जाता है। कहा जाता है कि आर्य मध्य एशिया से भारत की ओर आए थे। इनका मूल निवास स्थान आल्प्स पर्वत के पूर्वी क्षेत्र में यूरेशिया में था और यह बात आनुवांशिक आधार पर सिद्ध हो चुकी है। आर्य लोगों के जीवन में घोड़ों का सबसे अधिक महत्व था और इसी कारण आर्य विविध दिशा में जल्दी फैले हुए थे। आर्य लोगों ने जहां पहले निवास किया था वो जगह सप्त सिंधु के नाम से जानी जाती है। ऋग्वेद में नाग लोगों को दस्यु के नाम से जाना जाता है। ऋग्वेद में भी उन लोगों को मूल निवासी कहा गया है। कहा जाता है कि ईस्वीसन पूर्व 1500 से 1000 के बीच ऋग्वेद की रचना की गई थी। हालांकि डॉक्टर अंबेडकर ने अपनी किताब हू वर द शूद्रास में आर्य बाहर से आने के इस दावे को झूठ करार दिया है। वो कहते थे कि कोई बाहर से नहीं आया, सब इसी देश के हैं। उन्होंने ऋग्वेद में जिन दस्यु लोगों को मूल निवासी कहा गया है उसे भी झूठ बताया है, पर उस समय डीएनए टेस्ट नहीं हुई थी, यह भी बात सच है। अंबेडकर ने जब लिखा था तब कोई ठोस सबूत नहीं था, पर जितना डॉक्टर अंबेडकर ने पढ़ा था उतना कोई पढ़ा नहीं। उस समय बहुत ब्राह्मणवादी नेता भी आर्यों को बाहर का बताते थे, पर उस समय अकेले डॉक्टर अंबेडकर ने इस बात को झूठ करार दिया था। नाग लोग ही इस देश के मूल निवासी थे। आर्य तो बाहर से आने का अनुमान लगाया जाता है। सिंधु नदी के इलाके में आर्य आए थे और पशुपालन का काम करने लगे थे। ये काम करते करते उन्होंने भारत में अपना आधिपत्य स्थापित किया था, जैसे कथाओं में कहा जाता है, और आपने महाभारत में भी देखा होगा तक्षक नाग के बारे में। असल में ये कहानियां जुटी हैं। दरअसल तक्षक कोई सर्प नहीं था, वो एक नागवंशी योद्धा था, एक सेनापति था जो नागों का नेतृत्व करता था। नागों के हार के बाद कहानियां लिखी गई और नागों को बुरा सिद्ध कर दिया गया। इसलिए हम अपने वीडियो में हमेशा कहते हैं कि भारत का दिमाग एक सिस्टम मेकर दिमाग रहा है। वेदों के बाद हिंदुओं के जितने भी ग्रंथ हुए वो बुद्ध के बाद ही लिखे गए हैं।
बुद्ध वेदों को कचरा कहा करते थे, जैन भी वही कहते थे। ये था नागों का इतिहास जो भारत में एक सुयोग्य और सुजान शासन चलाते थे, उन्हें ही इन आर्यों ने बदनाम और गुमनाम कर दिया। शूद्रों को पढ़ने इसीलिए नहीं दिया क्योंकि उन लोगों को डर था कि इन लोगों को अपना इतिहास और अपना वास्तविक रूप ना पता चल जाए। यही कारण रहा जो ब्राह्मणों ने शूद्रों को इतना दूर रखा। उन्हीं शूद्रों को बुद्ध ने अपनाया और ब्राह्मणों की पोल खोल दी, इसलिए बुद्ध से नफरत करते थे ब्राह्मण। बुद्ध के जाने के बाद जिसका ब्राह्मणों को डर था वही हुआ। जिन नागों को वो अपना इतिहास और अपना वास्तविक रूप दिखना नहीं चाहते थे, वही नाग वंश का महानायक डॉक्टर अंबेडकर का जन्म हुआ। डॉक्टर अंबेडकर द्वारा ब्राह्मणों का स्थापित आधिपत्य खत्म हुआ। पांच हजार साल के षड्यंत्र को अकेले नाग वंश के महानायक ने मिटा दिया। अपने पूर्वज को सच्चा न्याय डॉक्टर अंबेडकर ने दिलाया। जो कोई ना कर सका वो उस अकेले इंसान ने कर दिखाया। आज के वीडियो में बस इतना ही। आगे किस टॉपिक पे वीडियो बनाई जाए कमेंट में जरूर बताना। तो आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा कमेंट में जरूर बताना और ऐसी ही नॉलेजेबल वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए ताकि ऐसी ही सच्ची जानकारी हम आपको उपलब्ध करा सकें। धन्यवाद।